हेलो एवरीवन, आज के video का टॉपिक है माघ माह के मेले और त्यौहार। मतलब माघ महीने में जो भी मेले और त्यौहार हम सेलिब्रेट करते हैं उन सभी को यहाँ पर हम क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में discuss करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये जो टॉपिक है मेले और त्यौहार, इसको समझने के लिए सबसे पहले आपके कुछ बेसिक फैक्ट क्लियर होने चाहिए। तो फर्स्ट बेसिक फैक्ट ये है कि हिंदू धर्म के जो त्यौहार हैं, मेले हैं, वो विक्रमी कैलेंडर पर आधारित हैं। और ये जो विक्रमी कैलेंडर होता है इसमें बारह महीने होते हैं। तो इन बारह महीनों का नाम जो है वो आपको एज it is याद होना चाहिए। तो फर्स्ट महीना है चैत्र, उसके बाद आएगा वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन। इस तरीके से बारह महीनों के नाम जो हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं। देखो, जिस तरीके से जो हमारा अंग्रेजी कैलेंडर होता है या फिर जो ईस्वी कैलेंडर होता है जिसमें जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ये महीने आते हैं, इनमें से एक महीने में चार से पाँच सप्ताह होते हैं। मतलब सात दिन का एक सप्ताह होता है और हर महीने में किसी में चार सप्ताह होते हैं, किसी में पाँच सप्ताह होते हैं। अब यहाँ पर हम विक्रमी कैलेंडर के महीनों की बात करें तो यहाँ पर ये जो चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, ये जो महीने हैं इनमें महीना जो है वो दो पक्षों में बटा होता है। जैसे कि हम discuss करेंगे इस video में माघ महीने के बारे में। तो माघ महीना जो है वो दो पक्षों में बटा होगा। जो पहला पक्ष होता है महीने का वो उसको बोलते हैं हम कृष्ण पक्ष। मतलब महीने की शुरुआत जो है विक्रमी कैलेंडर में कृष्ण पक्ष के साथ में होती है। और दूसरा पक्ष जो होता है वो होता है शुक्ल पक्ष। तो पंद्रह पंद्रह दिन के दो पखवाड़े होते हैं, पहला पक्ष कृष्ण पक्ष और दूसरा पक्ष शुक्ल पक्ष। अब पहले पक्ष का जो पंद्रहवें दिन होता है उसको बोलते हैं अमावस्या और दूसरे पक्ष का जो पंद्रहवां दिन होता है उसको बोलते हैं पूर्णिमा। मतलब विक्रमी कैलेंडर में महीने का अंत जो है वो पूर्णिमा वाले दिन के साथ में होता है। ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, और जो अदर डेज होते हैं उनको इस तरीके से जानते हैं, जैसे पहला दिन होगा उसको प्रतिपदा बोलेंगे या फिर एकम बोलेंगे, दूसरे को द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, इस तरीके से बोला जाता है। तो ये हमने बेसिक फैक्ट की बात कर ली। अब हम समझेंगे कि क्वेश्चन एंड आंसर में कि माघ महीने में कौन-कौन से मेले और त्यौहार हम सेलिब्रेट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि तिल चतुर्थी का व्रत कब मनाया जाता है, और ऑप्शन है कि भाद्रपद कृष्ण चतुर्थी को, कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को, माघ कृष्ण चतुर्थी को और चैत्र कृष्ण चतुर्थी को। तो इसका आंसर आ जाएगा माघ कृष्ण चतुर्थी को। मतलब माघ महीने का कृष्ण पक्ष का जो चतुर्थी फोर्थ डे जो होता है उस दिन मनाई जाती है तिल चतुर्थी। और ये जो चतुर्थी है इसको संकट हरण चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ये बात तो हम पहले के video में बता चुके हैं कि शुक्ल पक्ष की चतुर्थी का चांद नहीं देखा जाता है। अगर उस दिन चांद देख लेते हैं तो चोरी का आरोप लगता है। तो जब भी चतुर्थी की बात आए आपको ध्यान में रखनी है कौन से पक्ष की, आपको कृष्ण पक्ष की चतुर्थी। मतलब कोई भी चतुर्थी का व्रत आए तो मतलब वो कृष्ण पक्ष की चतुर्थी का व्रत है। शुक्ल पक्ष को सिर्फ एक अपवाद है और वो है भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी।
भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी, जिस दिन होती है गणेश चतुर्थी। ओके, शिव चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं, चतरा चौथ के नाम से भी जानते हैं उसको। और उस दिन जो है भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को दो जगह विशाल मेले भरते हैं। एक तो जैसलमेर में चुंगी तीर्थ का मेला भरता है और एक रणथंभौर में त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर में जो है वहां पर मेला भरता है। तो बेसिक बात बात कर ली हमने कि माघ महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को पहला त्यौहार जो आता है वो होता है तिल चतुर्थी, जिसको संकट हरण चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं। और सवाई माधोपुर में जो जगह है चौथ का बरवाड़ा, कौन सी जगह? चौथ का बरवाड़ा, यहाँ पर जो है मेला भरता है। किस दिन? तिल चतुर्थी वाले दिन। ये बेसिक बात आपको ध्यान में रखनी है। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि मौनी अमावस्या कब आती है? देखो माघ महीने की जो अमावस्या है, हमने देखा कि महीने का जो पहले पक्ष का जो पंद्रहवें दिन होता है उसको बोलते हैं अमावस्या। तो माघ अमावस्या जो है उसको मौनी अमावस्या आती है। और जो कुंभ मेला जो लगता है उसका शाही स्नान जो है वो इसी दिन किया जाता है। ये बेसिक बात आपको ध्यान में रखनी है। तो हमने माघ महीने का कृष्ण पक्ष के बारे में देख लिया कि चतुर्थी वाले दिन आती है तिल चतुर्थी और पंद्रहवें दिन आती है मौनी अमावस्या। ओके, अब यहाँ पर कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, इनको भी हम समझ लेते हैं। भाद्रपद अमावस्या, देखो भाद्रपद जो अमावस्या होती है इसको सती अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। और झुंझुनू में जो रानी सती है उसका बहुत बड़ा मेला जो है इस दिन भरता है भाद्रपद अमावस्या को। और ये जो रानी सती है ये ना, इनका मूल नाम नारायणी देवी था। ये अपने पति तंदन दास अग्रवाल के साथ में सती हुई थी और इनको दादी सती के नाम से भी जाना जाता है। और कार्तिक अमावस्या जो है इस दिन आप सभी को पता है दिवाली जो है मनाई जाती है। दिवाली पांच दिन का त्यौहार है जिसको पंच उत्सव के नाम से भी जानते हैं। और इस दिन जो है वो बड़ी दिवाली होती है। और इस दिन जैनों के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी और स्वामी दयानंद सरस्वती जो है उनका निर्वाण भी हुआ था, मतलब उनकी मृत्यु इसी दिन हो गई थी दिवाली वाले दिन। ये कुछ बेसिक फैक्ट हैं, ये आपको ध्यान में रखने हैं। तो यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान में रखनी है कि माघ महीने का कृष्ण पक्ष का जो ग्यारहवां दिन आता है, ग्यारहवें दिन को एकादशी के नाम से जानते हैं। तो इस दिन होती है सट तिला एकादशी। इस दिन छह प्रकार के तिलों का दान किया जाता है। ये बेसिक फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। तो माघ महीने का कृष्ण पक्ष हमने कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बसंत पंचमी कब मनाई जाती है? तो बसंत पंचमी जो है माघ महीने की शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाई जाती है और इसको सरस्वती जयंती के नाम से भी जानते हैं। और राजस्थान में जो गार्गी पुरस्कार है वो इसी दिन दिया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। गार्गी पुरस्कार जो है वो इसी दिन लड़कियों को टेंथ और ट्वेल्थ में 75% से अबोव जो उनके नंबर आते हैं तो उनको गार्गी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। ये बेसिक बात आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं कि माघ महीने की शुक्ल पक्ष। अब देखो पंचमी की हमने बात की, इससे पहले आप एक बेसिक फैक्ट और देख लीजिए।
यहाँ पर शुक्ल पक्ष की, माघ महीने की शुक्ल पक्ष की एकम से जो है वो गुप्त नवरात्रा शुरू हो जाते हैं। कौन से नवरात्रा? गुप्त नवरात्रा। तो देखो नवरात्रे दो प्रकार के, एक होते हैं प्रकट नवरात्रे और एक होते हैं गुप्त नवरात्रे। तो जो प्रकट नवरात्रे हैं ये भी दो दो टाइम आते हैं और गुप्त नवरात्रा जो है ये भी दो बार आते हैं। प्रकट नवरात्रा जो है एक बार आते हैं चैत्र महीने में, जिसको हम बोलते हैं बसंतीय नवरात्रे, और एक बार आते हैं आश्विन माह में, और जो आश्विन माह में है उसको बोला जाता है शारदीय शरदीय नवरात्रे। अब गुप्त नवरात्रे जो हैं वो भी दो बार आते हैं। एक तो हमने देख लिया कि माघ महीने में आते हैं, माघ के शुक्ल पक्ष की एकम से, और ये जो है दूसरे आते हैं वो आते हैं आषाढ़ महीने में, आषाढ़ महीने की शुक्ल पक्ष की एकम को। जब भी नवरात्रे आएंगे शुक्ल पक्ष की एकम से, ये आपको ध्यान में रखना है, बस महीनों के नाम आप याद रख लो, शुक्ल पक्ष की एकम से नवरात्रे आएंगे। तो माघ शुक्ल एकम से गुप्त नवरात्रा शुरू हो जाते हैं। बात ध्यान हो गई। पंचमी को हमने मना ली सरस्वती जयंती या फिर बसंत पंचमी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेणेश्वर मेला कब भरता है? तो देखो माघ महीने की शुक्ल पक्ष का जो पंद्रहवां दिन होता है, मतलब माघ पूर्णिमा जो होती है उसको मनाया जाता है, उसको भरता है बेणेश्वर मेला। ओके, तो माघ पूर्णिमा इसका आंसर आ जाएगा। अब ये बेणेश्वर मेला कहाँ है, बेणेश्वर धाम कहाँ है? तो डूंगरपुर जो जगह है हमारे राजस्थान का, जब आप मैप देखोगे और दक्षिणी भाग जो है वहां पर डूंगरपुर जिला है, तो डूंगरपुर जिले में एक नवा टापरा जगह है। नवा टापरा जो जगह है यहाँ पर माही सोम जाखम तीन नदियों का संगम है और वहीं पर ये बेणेश्वर धाम स्थित है। इसको आदिवासियों का जो कुंभ है वो भी कहा जाता है। अब आपका क्वेश्चन ये है कि मारवाड़ का कुंभ कौन से मेले को कहा जाता है, ये आप comment बॉक्स में बता दोगे कि मारवाड़ का कुंभ जो है वो कौन सा मेला है। तो बेणेश्वर मेला जो है संत माऊजी ने इस धाम की स्थापना की थी, बेणेश्वर धाम की, ये आपको ध्यान में रखना है। संत माऊजी इन्होंने किया बेणेश्वर धाम की स्थापना की थी। डूंगरपुर नवा टापरा जगह पर ये बेणेश्वर धाम है, यहाँ पर मेला लगता है। आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है बेणेश्वर मेले को, और वागड़ का कुंभ भी इसको कहा जाता है। ये आपको बेसिक फैक्ट जो है वो ध्यान में रखनी है। ओके, तो ये हमने discuss कर लिए जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है, माघ महीने में कौन-कौन से त्यौहार जो हैं वो मनाए जाते हैं। ओके, देखो ये हमने अभी देखा ना कि वागड़ का, वागड़ का कुंभ नहीं कहा जाता, वागड़ का पुष्कर कहा जाता है इसको, वागड़ का पुष्कर, वागड़ का पुष्कर, ये आपको ध्यान में रखना है। और आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। तो बेसिक फैक्ट हमने क्लियर कर लिए हैं।
और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है माघ महीने के मेले और त्यौहार को लेकर के वो सब हमने यहाँ पर क्लियर किए हैं। तो अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एक बार हम फटाफट एक, एक तरीके से रिपीट कर लेते हैं कि माघ महीने में से कौन-कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं। तो माघ महीना, महीने की शुरुआत कृष्ण पक्ष के साथ में, चतुर्थी को आएगी तिल चतुर्थी जिसको संकट हरण चतुर्थी, चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर मेला भरता है, ग्यारहवें दिन आएगा षटतिला एकादशी, छह प्रकार के तिलों का दान किया जाता है, पंद्रहवें दिन अमावस्या जिसको बोलते हैं मौनी अमावस्या, और कुंभ मेले का शाही स्नान जो है इस दिन लिया जाता है। फिर माघ महीने का शुक्ल पक्ष एकम से शुरू हो जाएंगे गुप्त नवरात्रि, पंचमी को आ जाएगी बसंत पंचमी जिसको गार्गी पुरस्कार भी दिया जाता है, और पंद्रहवें दिन जो है वो आ जाएगा बेणेश्वर मेला माघ पूर्णिमा को। तो कंप्लीट हो गए हैं कि माघ महीने में कौन-कौन से त्यौहार सेलिब्रेट किए जाते हैं। Okay, thank you.